हेलो, मैं सौरभ लोधी। मैं इस वीडियो में बात करूंगा नूपुर शर्मा और भारत के इस्लामिक गिरोह का खुद के द्वारा ही पर्दाफाश करने के बारे में। लोग कहते हैं कि नूपुर शर्मा ने जो बोला वो अच्छा नहीं था। इस्लामिक गिरोह कहता है कि नूपुर शर्मा ने उनके एक राजनीतिक नेता की बेअदबी कर दी, बेहुरमती कर दी। मैं ऐसा मानता हूँ कि नूपुर शर्मा ने कुछ भी बेअदबी बेहुरमती नहीं की है, कोई अपमान नहीं किया है, क्योंकि वो नूपुर शर्मा ने वही बोला है जो मुस्लिम के साहित्य में हदीसों के हिसाब से लिखा हुआ है। नूपुर शर्मा ने वही हदीसें कोट की हैं और ये वही हदीसें हैं जो मुस्लिम गिरोह आए दिन मस्जिदों में, मरकज़ों में या अपने जलसों में या अपने तकरीरों में, खुतबों में या राजनीतिक भाषणों में आए दिन बोलते रहते हैं, उसका गर्व से अनुमोदन करते हैं और करवाते भी हैं। आपने कभी देखा होगा कि कोई बात कहेगा कि इतिहास उठा के देख लो, कोई मुस्लिम ऐसा बोलेगा या मौलाना ऐसा बोलेगा कि इतिहास उठा के देख लो कि हमने कई कौमों को नेस्त नाबूद कर दिया, तो चार चमचे उठ के कहेंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह, बराबर। वो उसी तरह सा है अनुमोदन, उसी को ही कहते हैं। तो वहाँ पे एक ज्ञानवापी में एक एक जो सर्वेक्षण हुआ उसके बाद में ऐसी बात है कि वहाँ पे एक शिवलिंग मिला है वजू खाने में। वजू खाना वो चीज़ होती है कि मस्जिद के अंदर एक नमाज नमाजियों के लिए एक अलग से व्यवस्था होती है जहाँ वो हाथ पैर धोते हैं, मुँह धोते हैं और मुँह के अंदर की गंदगी भी कुल्ला करके साफ़ करने के लिए जो पानी का इस्तेमाल करते हैं वो वजू खाना उसी को कहते हैं। और अब आप सोचिए कि जो मुस्लिम कहते थे कि हम सभी धर्मों का सम्मान करते हैं, हिंदू संस्कृति, हिंदू सभ्यता का, हिंदू देवी देवता का सम्मान करते हैं, वो वजू खाने में शिवलिंग है और उसी के पानी में अपने हाथ पैर धोते हैं, मुँह हाथ मुँह साफ करते हैं, कुल्ली करते हैं और फिर बाद में आके कहते हैं कि हम तो हिंदू देवी देवताओं का सम्मान करते हैं, संस्कृति, सनातन संस्कृति का सम्मान करते हैं। अब आती है कि बात कि ये बात कहाँ तक पहुँची है। बात ऐसी होती है कि जब आगे आगे चीज़ें बढ़ती जाती हैं, इस्लामिस्टों के सारे कुतर्क फैल होते जाते हैं, उनको बेइज्जती सहन करनी आ करने को <clears throat> लगता है कि वो उनको बेइज्जती सहन करनी पड़ रही है, तो वो एक नई ट्रिक अप, वो वही पुरानी ट्रिक अपनाते हैं जो भारत में शायद हो सकता है कुछ लोगों के लिए नहीं हो। और ये ट्रिक ऐसी होती है कि इस्लामिस्ट जब जीत नहीं पाते हैं तो सामने वाले के कत्ल या सामने वाले के ख़िलाफ़ हिंसा के लिए उसको उकसाना चालू करते हैं, और ताकि वो ऐसा कह सके कि इसने इस निंदा की है, हमारे राजनीतिक नेता का अपमान किया है, तो हम इसकी सज़ा उसकी हत्या से करके पूरी करेंगे या तो फिर उसका सर तन से जुदा करेंगे। ये उनकी <clears throat> एक इस्लामिक कबीले की संस्कृति है कि जब आप किसी से ना जीत सको तो उसका कत्ल कर दो, इसलिए आप अपने आप में सत्यापित हो जाते हैं, स्थापित भी हो जाते हैं, आपका तर्क स्वीक स्वीकार्य भी हो जाता है। ये इस्लामिक संस्कृति का, इस्लामिक कबीलाई संस्कृति का एक अहम हिस्सा है कि जब आप जीत ना सको सत्य के आधार पर, तर्क के आधार पर, सबूत के आधार पर, तो सामने वाले का कत्ल कर दो इस निंदा का आरोप लगाकर। और उसमें सादा मुस्लिम गिरोह एक सहमति रखता है और उसको रखनी ही भी पड़ती है, नहीं तो उसके ऊपर भी आ, <clears throat> इस निंदा का आरोप लगाकर उसको ख़त्म किया जाता है, उसकी संपत्ति, उसकी औरतें, घर की औरतों को लूट लिया जाता है। अब बात ऐसी होती है कि नूपुर शर्मा ने नविका कुमार की एक डिबेट के दौरान तस्लीम रहमानी के द्वारा उकसाए जाने पर कुछ हदीसें कोट कर दी। ये लोग एक दिन के लिए चुपचाप रहे, दो दिन के लिए चुपचाप रहे। फिर एक आता है मोहम्मद जुबैर, उसने कहा कि मैं, ये हमारे हुजूर साहब की बेअदबी है, अपमान है, तो और हमें इसका बदला लेना चाहिए, सरकार को चाहिए कि इस इसके बारे में अपना स्टैंड क्लियर करे। अब देखिए यहाँ एक कॉन्ट्राडिक्शन है। मोहम्मद जुबैर एक मुस्लिम है, जो कहता है कि मैं फैक्ट चेक करता हूँ, यानी अफवाह या झूठ में से सत्य कितना है उसकी जांच करता हूँ, जबकि ऐसा है कि इस्लाम में सत्य को, सच को हराम माना जाता है, काफिर माना जाता है। यदि आप ना, यदि मेरी बात आपको गलत लगती है तो आप किसी भी मुस्लिम के सामने सच बोल के बताइए, वो आपके पीछे पड़ जाएगा। और यही वजह है कि यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि मोहम्मद जुबैर कॉन्ट्राडिक्टरी वर्क कर रहा है। इस्लाम में आप सत्य के साथ में हो ही नहीं सकते हैं, और वो खुद को कहता है कि मैं फैक्ट चेकर हूँ। ठीक है, अब आगे चलते हैं। <clears throat> जलीलपन की जब पराकाष्ठा होती है ना, तो उसको आप इस्लाम या मुस्लिम के साथ में कंपेयर कर सकते हैं। तो सेम वैसा ही हुआ, भारत का मुस्लिम जो अपने आप को एक टाइम पर कभी-कभी या बोलता है कि हम भारत के नागरिक हैं, हम संविधान को सम्मान देते हैं, अदालतों का सम्मान करते हैं, न्यायिक प्रक्रिया, कानूनी प्रक्रिया का पालन करते हैं, हम इस देश के हिस्सेदार हैं, किराएदार नहीं हैं, हमारे बाप दादाओं पूर्वजों ने भारत की आज़ादी में अपनी जान, इज्जत, संपत्ति सब कुछ लुटा दिया है। आ, हम तो हिंदू मुस्लिम भाईचारे से रहना चाहते हैं, सिर्फ ये बीजेपी या कट्टर हिंदूवादी नेता हमारा इस भाईचारे को तोड़वाना चाहते हैं। अब देखिए <clears throat> ये सब आपने बातें सुन ली होंगी। और नूपुर शर्मा के प्रकरण ने, नूपुर शर्मा ने सिर्फ हदीसें कोट की और उसके बाद में मुस्लिमों ने सारे के सारे मिथ तोड़ दिए। अब वो कौन-कौन से मिथ थे मैं आपको एक के बाद एक गिनाता चलता हूँ, पर मैं एक उसके बाद में एक बात कहूँगा और अभी भी बोल देता हूँ कि आप मुस्लिमों पर ज़्यादा भरोसा नहीं कर सकते हैं।
ये सिर्फ भेड़िए की खाल के नीचे छुपे हुए भेड़िए हैं, बराबर। आप इनके ऊपर लंबे टाइम तक विश्वास नहीं कर सकते हैं। ये आज आपके सामने हाथ जोड़ के वोट मांगेंगे, कल वो आपके साथ आपके सिर के ऊपर सत्ता पर बैठ जाएंगे तो आपको शरिया से चलने के लिए मजबूर कर दिया जाएगा, इस्लाम अपनाने के लिए मजबूर कर दिया जाएगा, या तो आपको भागने या आपकी जान ले जान के पीछे आपको भागने के लिए मजबूर किया जाएगा, या तो आपकी जान ले लेंगे लोग, जैसा आपने कश्मीर में देख चुके हैं। केरल में चल रहा है, पश्चिम बंगाल में भी चल रहा है। अब होता है कौन कौन से मिथ टूट गए। नंबर एक, इस्लामिक गिरोह कहता है कि हम भारत के नागरिक हैं, हिस्सेदार हैं, हम किराएदार नहीं हैं। कौन सा मालिक और कौन सा हिस्सेदार अपनी हुई संपत्ति में आग लगाता है, उसे तोड़ता है, लूटता है, जलाता है या विस्फोट करके उड़ा देता है। एक मिथ्या टूट गया। हम भारत के संविधान का पालन करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने जब कुछ आदेश दिए तो इन लोगों ने सुप्रीम कोर्ट का विरोध किया, सुप्रीम कोर्ट के जजों का विरोध किया, उनको जान से मारने की धमकियाँ दी, उनके घर की महिलाओं की इज्जत लूटने की बात की, बहन बेटियों को टारगेट पर लिया। कर्नाटक हाई कोर्ट हिजाब के मुद्दे पर ये सबसे लेटेस्ट उदाहरण है। उसके बाद में बात करते हैं कि हम इस देश का तिरंगे का तिरंगे का संविधान का सम्मान करते हैं। संविधान तो ये कभी मानते ही नहीं है। जो इनके हिस्से में होता है, चाहे इनके फेवर में होता है, वहाँ तक ये संविधान मानते हैं, बाकी ये शरिया के हिसाब से चलते हैं। तेलंगाना में C A N C A N R C के प्रोटेस्ट के वक्त इन लोगों ने तिरंगे के झंडे के तिरंगे झंडे में से अशोक चक्र निकाल दिया, वहाँ पे इस्लामिक कलमा लिख दिया, उसके नीचे तलवार लगा दी। ये इनका तिरंगे और संविधान के प्रति सम्मान है, हमने देख लिया है। हिंदू मुस्लिम भाईचारे की बात होती है, हमने खरगोन में देखा, RamNavami से लेके हनुमान जयंती तक देखा कि किस तरह से हिंदुओं के घरों पर, मिलकतों पर, वाहनों पर आगजनी की गई, तोड़फोड़ की गई, पत्थरबाजी की गई, लूटने की कोशिश की गई और कई जगह लूटा भी। और यहाँ तक कि खरगोन में एक महिला को भी ये लोग उठा के ले गए। ऐसा समाचार पत्रों में आया था कि एक महिला गायब है। अब उस महिला का क्या हुआ ये पता नहीं है। तो ये सब कर, करते हैं, मेरे को पता नहीं है ऐसा कौन सा भाई है जो अपने ही भाई को और झुंड बना के घेर के मारता है, पत्थरबाजी करता है, उसका घर लूटता है, आग लगा देता है, उसको या तो हत्या कर देता है या तो उसको वहाँ से पलायन करने के लिए मजबूर कर देता है। ये वही भाई हैं जिन्होंने कश्मीर में हिंदुओं को पलायन करने पर मजबूर किया। अब आते हैं कि इस्लाम शांतिप्रिय मज़हब है। इस्लाम शांतिप्रिय मज़हब होता <clears throat> तो अलग अलग देशों में, दुनिया के देशों में आतंकवादी घटनाएं नहीं घटती। नाइजीरिया में हर शुक्रवार को या हर फ्राइडे प्रेयर हर फ्राइडे प्रेयर या सैटरडे प्रेयर को और संडे प्रेयर को चर्चों पे अटैक नहीं होते।
ना, ये नाइजीरिया की बात है, वहाँ पे ना तो हिंदू है, ना मोदी है, ना आर एस एस है, ना बीजेपी है। बांग्लादेश में क्या हो रहा है, वहाँ पे जस्टिफाई करते हैं कि यदि भारत में मुसलमानों के ऊपर अत्याचार किया जाएगा तो उसका बदला बांग्लादेश में लिया जाएगा, ये तुम्हारा भाईचारा है। और थोड़े ही दिन के बाद में या कुछ ही घंटों के बाद में भारत का मुस्लिम कह देगा कि हमें बांग्लादेश के मुस्लिमों से कोई मतलब नहीं है, हमें पाकिस्तान के मुस्लिमों से कोई मतलब नहीं है। ये बात भी हो, ये मिथ भी टूट गया। हम भारत के <clears throat> न्याय प्रक्रिया, चुनाव प्रक्रिया में विश्वास रखते हैं। न्याय प्रक्रिया की तो बात ही मत करो। ये लोग खुद कहते हैं कि हम तो शरिया के हिसाब से चलेंगे, हमें शरीयत के हिसाब से न्याय करना चाहिए। तुमको नौ साल की लड़की के साथ में शादी करनी है, सुहागरात मनानी है, भारतीय संविधान का इसी वजह से तुम विरोध करते हो। तुम्हें गजवाए हिंद चाहिए, हिंदू पुरुषों के बिना हिंदू औरतों के साथ में, यहाँ पे तुम्हें शरिया के हिसाब से चलना है। जब जब फांसी की बात आती है किसी मुस्लिम आतंकवादी के लिए, तब तुम संविधान का विरोध कर देते हो। इसलिए तुम संविधान की और न्याय प्रक्रिया का कभी भी पालन नहीं करते हो, ना उसको सम्मान करते हो। तुम्हारे देखने और देखने के दांत अलग हैं, खाने के दांत अलग हैं। भाईचारे की बात हो गई है कि भाईचारे में तो तुम बाजू वाले हिंदू को ही सबसे पहले लूटने की कोशिश करते हो, उसका ही घर चलाने की कोशिश करते हो। बहुत सारी जगह पे है ऐसा हो चुका है। वो कहते हैं कि हम भारत के नागरिक हैं। भारत के नागरिक होते तो सबसे पहले कश्मीर में उन आतंकवादियों के सामने खड़े हो जाते जिन्होंने हिंदुओं को वहाँ से भागने पर मजबूर किया। तब कहते हो कि वो तो उन्नीस सौ नब्बे का दशक था, हमको नहीं पता। तो अभी राहुल पंडित की हत्या हुई, तब तुम निकलते उन आतंकवादियों की इन्फॉर्मेशन प्रशासन को देते, पर नहीं, ये ऐसा है ही नहीं है तुम्हारे में। इसलिए ये बात भी गलत है कि हम न्याय प्रक्रिया का पालन करते हैं, हम शांति से रहना चाहते हैं, ये नहीं है। तुम्हारे दिमाग में और तुम्हारे दिल में बहुत ख़राब विचार हैं, षड्यंत्र हैं। जब भी राष्ट्रगान होता है तो तुम खड़े नहीं होते उसके सम्मान में, और यहाँ पे टीवी डिबेट में कहते हो कि हम तो सबसे ज़्यादा सम्मान करते हैं उन हिंदूवादियों से भी ज़्यादा जो बीजेपी में जुड़े हुए हैं। अब रही बात कि इस्लाम मानवता का संदेश देता है, हमने मानवता का संदेश बहुत देखा है शुक्रवार की नमाज़ों के बाद में, जब नमाजी भीड़ निकलती है, हाथों में पत्थर, पेट्रोल बम होता है, जो भी मस्जिद के बाहर या उसके आसपास के इलाकों से सटी हुई गैर मुस्लिमों की दुकान है, उन पर पत्थरबाजी की जाती है, आगजनी की जाती है, तोड़फोड़ की जाती है, लूट भी जाती है, लूटी भी जाती हैं।
तो किस तरह से तुम मानवता का संदेश देते हो हमें नहीं पता है। हो सकता है कि दानवता को तुम मानवता बोलते हो। इसलिए नूपुर शर्मा ने जो भी बोला, मुस्लिमों को अपने आप में झांकने की तो अब ज़रूरत ही नहीं है। गटर में आप कितना भी झांक लो, कीचड़ और अंधेरे के सिवाय आपको कुछ नहीं मिलेगा। तो मैं यहाँ पे मुस्लिमों से नहीं कह सकता कि तुम अपने आप में झांको, पर मैं ऐसा कहता हूँ कि तुम स्पष्ट बोलो कि इस्लाम हिंसक, मानव विरोधी, महिला विरोधी राजनीतिक विचार है, ये धर्म नहीं है। हम सच को स्वीकार करने के लिए तैयार हैं, पर प्रोपेगेंडा मत करो। और क्योंकि तुम ही खुद कहते हो कि हम तो उसी हिसाब से चलते हैं जो हमारे कुरान में लिखा है, जो हमारी हदीसों में लिखा है। तुम जिस तरह से व्यवहार करते हो, हम तो उसी बात के ऊपर ट्रस्ट करते हैं कि यही तुम्हारी हदीसों में लिखा है। तुमको अभी भारत, यदि भारत सरकार एक कानून लाए कि इस्लामिक टोपी और दाढ़ी के ऊपर पाबंदी लगाने की बात करे, तो सबसे पहला विरोध मुस्लिम करना चालू करेगा, कहेगा ये हमारी पहचान है, ये हमारी इस्लामिक सुन्नत है। पर यही मुस्लिम, यही ढोंगे ढोंगेबाज, यही धोखेबाज मुस्लिम जब लव जिहाद करना होता है, किसी हिंदू लड़की को फंसाना होता है, किसी ईसाई लड़की को, सिख लड़की को या गैर मुस्लिम लड़की को फंसाना होता है, तब ये दाढ़ी नहीं रखते, तब टोपी नहीं पहनते, तब ऊंचा पजामा भी नहीं पहनते, तब ये अपनी इस्लामिक पहचान को, अपनी सुन्नत को तिजोरी में ताला लगाकर रख देते हैं। तब इनके सामने कोई सवाल नहीं पूछता है कि भाई वहाँ पे तुम अपनी पहचान को तो ताले में लगा के, ताले में रखाते हो, तो यहाँ पे सरकार के कानून का और नियम का विरोध क्यों कर रहे हो? यही ढोंग है। इसलिए मैं भारत के हिंदुओं से कहूँगा, आप एकजुट रहिए। आपको Secularism के नाम पे मिसगाइड किया जाता है, भड़काया जाता है। यदि आपको खुद को बटना है तो आप तैयार रहिए कि आपको कटना है। और नूपुर शर्मा ने जो भी बोला, मैं तो उसके पूरे समर्थन में हूँ। नूपुर शर्मा ने कुछ गलत नहीं बोला। यदि मैं गलत हूँ और इस्लामिस्ट गिरोह ऐसा कहता है कि मैं भी बेअदबी कर रहा हूँ, तो सबसे पहले उस जाकिर नायक को पकड़ो, उस तस्लीम रहमानी को पकड़ो, उस शराफुद्दीन इलियास को पकड़ो, और वो अरब का शेख धर्मगुरु, जो जिसको तुम धर्मगुरु कहते हो, वो राजनीतिक गुरु है, उसने भी बोल दिया कि हाँ नूपुर शर्मा ने जो बोला वो हमारी हदीसों में लिखा हुआ है। इसलिए मैं किसी हिंदू के पीछे मत पड़ो, पहले अपने उन हदीसों को या तो सुधारो या तो कह दो कि भाई हमारे हम इस्लाम में तो ऐसा लिखा है और हम इसके हिसाब से चलेंगे और हम ये करेंगे।
बराबर। इसलिए सबसे पहले खुद को सजा दो, एक आदर्श बनाओ, एक एग्जाम्पल सेट करो, फिर गैर मुस्लिमों के खिलाफ पढ़ो। चलो आज के वीडियो में इतना ही। पर एक बात कहूँगा कि नूपुर शर्मा ने भारत के इस्लामिस्टों को नंगा कर दिया है और ये खुशी खुशी अभी तक हमाम खाने में नंगे होते थे, अब सार्वजनिक तौर पर नंगे हो चुके।